Hello guys and welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कहाँ पे आज की बेस्ट एंट्री हो सकती थी। आज मैंने भी एंट्री ली थी और मैंने भी जो मैं आपको सिखाता हूँ उसी के बेसिस पे एंट्री ली थी। तो मैं आपको मेरी भी एंट्री बता दूंगा, टाइमिंग बता दूंगा, ऑर्डर बुक बता दूंगा और किस तरह से क्विक मूव्स आपको कैप्चर करने हैं उसका एनालिसिस हम लोग आज करने वाले प्योरली प्राइस एक्शन के बेसिस पे। साइकोलॉजी के पॉइंट्स भी मैं आपको साथ में बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस, तो फर्स्ट एंट्री आज की जो होनी चाहिए थी वो मैं आपको बताऊंगा और एंड में मैं आपको मेरी ऑर्डर बुक बताऊंगा। ये वाला मूव मैंने कैप्चर किया है, किस तरह से मेरे को डायरेक्शन पता था, एक ही ट्रेड में लेता हूं और एक ही ट्रेड मेरा सही कैसे निकलता है। मैं आपको हमेशा से बोलता हूं कि कंसिस्टेंसी पे फोकस करो, ठीक है। एक ही दिन में हंड्रेड पॉइंट्स कैप्चर करने की मत सोचो, फिफ्टी फिफ्टी या फोर्टी फोर्टी पॉइंट्स दो तीन दिन में भी अगर, या फिर कंसिस्टेंटली भी अगर आप कैप्चर करते हो बहुत अच्छी बात है। तो आपको फोकस करना है कंसिस्टेंटली प्रॉफिटेबल रहने पे, ना कि एक दिन आप बहुत बड़ा प्रॉफिट कर रहे हो, बाकी के दिन में छोटा छोटा करके पूरा लूज़ कर रहे हो। इस तरह की मेरे मेंटल मतलब मेंटल स्टेट से काम नहीं करता मैं, ये माइंडसेट से काम नहीं करता और आपको भी मैं वही सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहली जो आज की एंट्री थी उसके पहले मैं आपको साइकोलॉजी बता देता हूँ। जब भी इस तरह का एक ट्रेंडिंग मार्केट क्लियर दिखता है, चलती ट्रेन में प्लीज़ आप लोग मत चढ़िए, ठीक है। मैं बहुत लोगों को बोलता हूँ, देखता हूँ कि वो लोग यहाँ पे एंटर कर लेंगे, कोई यहाँ पे एंटर कर लेंगे, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है ये, ठीक है। अब आपको इसमें कैसे एंटर करना है, पहले जाने दो इसको, एक बार घूमने दो और घूमने के बाद फिबोनाची लगा के देखो क्या ये आपके कोई लेवल पे आ रहा है या फिर कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट आपको मिल रहा है क्या, ठीक है। ये तो हो गया एक चीज़। अब साइकोलॉजी और एक बार हम लोग देख लेते हैं कि किस तरह से साइकोलॉजी काम करती है। मैं इसको फाइव मिनट चार्ट में कर देता हूँ एक बार और फिर आपको समझाता हूँ कि किस तरह से मार्केट काम करता है। यहाँ से रैली स्टार्ट हुई, यहाँ से आप देखोगे क्लियरली कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है मार्केट। इस तरह से मार्केट कभी भी मूव नहीं करता। ये मैंने TELEGRAM पे आज अपडेट कर दिया था सुबह कि चलती ट्रेन में मत चढ़ो, यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट का वेट करो, ठीक है। ये तो मैंने बता दिया, लेकिन अब ट्रेड किस तरह से यहाँ पे लेना है और क्या हमको ट्रेंड के साथ रह के ही प्रॉफिट होता है या ट्रेंड के अगेंस्ट में भी होता है, और ट्रेंड के अगेंस्ट में जाना है तो कब जाना है, किस तरह से जाना है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको समझ गई होगी कि यहाँ पे अगर स्ट्रेट लाइन में ऊपर जाते हैं तो प्रॉफिट बुकिंग आती है। प्रॉफिट बुकिंग के ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, साइकोलॉजी आपको समझा रखी है। जिसने यहाँ से बाय किया होगा, कल बाय किया होगा, बी टी एस टी में बाय किया होगा, उसको कंटिन्यू प्रॉफिट दिख रहा होगा, कहीं ना कहीं तो वो प्रॉफिट बुक करेगा। आप खुद का एग्जाम्पल ले लीजिए कि आपने अगर कहीं पे बाय किया है और वो ऊपर जाता है तो आप ज़रूर प्रॉफिट बुक करोगे। उसी तरह से चाहे बड़ा प्लेयर हो छोटा प्लेयर हो, हर कोई प्रॉफिट बुक करता है। तो ये मूव का वेट करो, मैं आपको बोल रहा था। इसके बाद आप डिप्स पे बाय करो, सेटअप देखो, इस तरह से मैंने आपको बोल दिया था। अब वन मिनट चार्ट में देखते हैं कि आज के दिन का मार्केट किस तरह से था। सिंपल, जब ये कंटिन्यू ऊपर जा रहा है यहाँ पे एंट्री नहीं लेनी है, बिल्कुल भी रॉन्ग एंट्री है, चाहे आपको ब्रेकआउट दिखे कुछ भी दिखे, यहाँ पे एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है, फर्स्ट थिंग। अब प्रॉफिट बुकिंग पेंडिंग थी आज, सही है, प्रॉफिट बुकिंग पेंडिंग थी, तो यहाँ पे इसने कौन सा सपोर्ट ब्रेक किया, आपको इंपॉर्टेंट लेवल कौन सी दिख रही है। सबसे पहले ये रेजिस्टेंस लिया, ब्रेक किया, ये बन जाएगा सपोर्ट। अब ये रेजिस्टेंस बन जाएगा सपोर्ट, तो ये एक हमारी इंपॉर्टेंट लेवल हो गई। दूसरा, दूसरी लेवल कौन सी होती है हमारी इंपॉर्टेंट, ये देखिए, ये रेजिस्टेंस लिया, ब्रेक किया, सपोर्ट ले लेगा, ये फिर से हमारी क्या हो गई, इंपॉर्टेंट लेवल हो गई। और एक चीज़, ये रेजिस्टेंस लिया, ऊपर गया, वो लेवल बन गई सपोर्ट। अब हम क्या करते हैं, इसको मार्क करते हैं और किस तरह से हमको कहाँ पे एंट्री लेनी चाहिए थी वो देखते हैं, ठीक है। तो ये ये वाली लेवल को हम लोग मार्क कर देते हैं इस तरह से। तो ये हो गई हमारी आज की बहुत इंपॉर्टेंट लेवल। अब लेवल और जोन, मैं तो बना रहा हूँ आपको जोन, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, आप देख सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये देखिए लेवल्स और जोन्स विच आर इम्पोर्टेंट, ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। मैं अगर एक सिंगल लेवल यहाँ पे बना देता हूँ तो आपको कुछ भी नहीं समझने वाला है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे अगर मैं बना देता हूँ सिंगल लेवल, यहाँ पे ऊपर जा रहा है, यहाँ पे नीचे आ रहा है, तो ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है। तो इस तरह से काम नहीं करना है आपको। आपको क्या करना है, इस लेवल पे जो आपको लगता है इंपॉर्टेंट जोन है वहाँ पे सिंपली आप क्या करोगे, एक ये बना दोगे, जोन बना दोगे। अब इस जोन के अकॉर्डिंग हमको क्या दिखता है, ये पहले रेजिस्टेंस लिया, ऊपर गया, सपोर्ट लिया, ठीक है, सपोर्ट लेके ऊपर गया। अब ये कहीं ना कहीं से रिवर्स होने वाला था, तो मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि टॉप पे एंट्री कर लो, टॉप तो ठीक है, जो रिस्की होगा उसने लेवल वगैरह अगर निकाले होंगे यहाँ पे एंट्री मिलती थी, लेकिन श्योरिटी नहीं थी। कंफर्मेशन के साथ हमेशा ट्रेड करना चाहिए। एक कंफर्मेशन है कि ये रेजिस्टेंस है तो ब्लाइंडली सेल कर देंगे, इस तरह से नहीं, हमको कंफर्मेशन के साथ ही सेल करना है। तो मार्केट ने हमको बताया, हमको मार्केट जब बताता है उसका वेट करना है आपको। क्या मार्केट ने बताया, यहाँ से रिवर्स हो गया, सही है, यहाँ से रिवर्स हो गया, रिवर्स हो गया। फिर बाद में आप हमको इस ट्रेंड में अगर ज्वाइन होना है तो हम क्या करेंगे, सिंपली फिबोनाची लगा देंगे यहाँ से यहाँ तक। यहाँ तक क्यों, क्योंकि यहाँ से फिर से मार्केट ने रिवर्स दिया। अब यहाँ पे सेल करने के लिए हमारे पास थे दो कंफर्मेशन। किस तरह से थे दो कंफर्मेशन वो भी देख लेते हैं हम लोग। ये देखिए, सबसे पहला ये सपोर्ट जोन था, ऊपर गया, नीचे आया, यहाँ पे देखिए तीन कैंडल, यहाँ पे एक बाउंस करने की, बाउंस बैक करने के जैसा एक सिचुएशन भी बनाया था यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे बाउंसिंग का सिचुएशन बनाया इसने, ओके। तो बाउंस किया, सपोर्ट लेने की कोशिश किया और ब्रेक कर दिया। ब्रेक करने के बाद जो सपोर्ट जोन है वो क्या बन जाएगा, रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। ये तो हो गया एक कंफर्मेशन यहाँ पे सेल करने के लिए। दूसरा कंफर्मेशन हमेशा की तरह फिबोनाची लेंगे, टॉप से यहाँ तक लगाएंगे। क्या दिख रहा है आपको, क्लियरली हमको दिखता है कि यहाँ पे मार्केट की एक इंपॉर्टेंट 38% की लेवल आ रही है और प्लस ऊपर 50% की लेवल है। तो ये वन मिनट का चार्ट है और डिस्टेंस छोटा है, छोटा डिस्टेंस है तो गैप भी कम है लेवल्स में। तो यहाँ पे हमको दिखता है एक तो 38% की लेवल है और तुरंत यहाँ पे फिफ्टी वन परसेंट, फिफ्टी परसेंट की लेवल। तो यहाँ पे एक नेगेटिव कैंडल देख के आप सिंपली शॉर्ट कर सकते थे, ऊपर आपका स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है, 50% के ऊपर। आप इस स्विंग के ऊपर भी यहाँ पे स्टॉप लॉस दे सकते थे।
ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा। और फिर देखते हैं कि क्या आपको वन इस टू टू या वन इस टू थ्री या जो भी है प्रॉफिट मिला है या नहीं मिला है। तो यहाँ पे दो कन्फर्मेशन हो गए, एक हमेशा की तरह सपोर्ट विल बिकम रेजिस्टेंस, ठीक है, ये सपोर्ट था, ऊपर तो गया था, यहाँ पे आया, सपोर्ट लेने की कोशिश किया, ब्रेक कर दिया, ब्रेक करने के बाद ये बन जाएगा रेजिस्टेंस, ये सबसे इंपॉर्टेंट कंफर्मेशन। सेकंड फिबोनाची की लेवल आ रही है वो कंफर्मेशन। अब देखते हैं कि एंट्री किस तरह से करनी है। इस नेगेटिव कैंडल के नीचे भी कर सकते थे, सेकंड नेगेटिव कैंडल के नीचे भी कर सकते थे। यहाँ पे एक डबल टॉप टाइप सिचुएशन भी बनाया इसने, तो बहुत लोग डबल टॉप यहाँ पे भी एंट्री कर सकते थे, ठीक है। और जो लोग कंफर्मेशन के लिए वेट करते हैं, मैं ये सजेस्ट तो नहीं करूँगा कि नेकलाइन के बाद ब्रेक करो, क्योंकि नेकलाइन के बाद कॉमन लोग एंटर होते हैं, इसीलिए ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा डरा देगा आपको। लेकिन हम लोग मान लेते हैं कि आपने सबसे नीचे एंटर किया, आपका लॉजिक सही था, लेकिन लॉजिक जो मैं बता रहा हूँ वो तो था, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक। हम लोग थोड़ा सा क्या करेंगे, एग्जैक्टली टॉप पे मैं मानता हूँ कि हर कोई एंट्री नहीं कर पाएगा, तो हम लोग थोड़ा सा बफर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। शॉर्ट पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन तो हम लोग नेकलाइन के आसपास देखेंगे, ये नेकलाइन के आसपास एक काम करता हूँ और मैं नेकलाइन के पास ही ला देता हूँ। मैं तो एंट्री यहीं पे करना सजेस्ट करूँगा, एक नेगेटिव कैंडल लेके अपना जोन और कंफर्मेशन के साथ, अगर आपके पास जोन है, फिबोनाची लेवल भी है, जोन भी है, तो आप एक नेगेटिव कैंडल देख के भी एंट्री ले सकते थे। मैं अगर होता तो यहाँ कहीं एंट्री ले लेता, लेकिन आपके लिए मैं वेट करता हूँ कि आप लोग कंफर्मेशन के लिए रुके हो, ठीक है। तो हम, हम अज्यूम करते हैं यहाँ पे आपने एंट्री ले ली और आपका स्टॉप लॉस रहेगा सिंपली यहाँ पर, ठीक है। और इसके अगेंस्ट में क्या हमको वन इस टू टू मिला है क्या? बिल्कुल मिल गया। ये यहाँ पर आप देख सकते हो वन इस टू टू से ज़्यादा मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा अगर आप एक बिगिनर हो तो, यानी कि बड़े टारगेट के लालच में नहीं जाना है। और एक चीज़, हम लोग ट्रेंड के अगेंस्ट में ट्रेड कर रहे थे, तो ये जब भी आप ट्रेंड के अगेंस्ट में ट्रेड करते हो तो यहाँ पे वन इस टू टू अगर मिलता है इजीली बुक करना चाहिए आपको, ठीक है। एंट्री भी मैंने लेट करके बताया आपको, स्टॉप लॉस में भी एक्स्ट्रा बफर दिया, उसके बावजूद हमको two percent, one is to two मिल रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मैं मेरे अकॉर्डिंग एंट्री बताऊँ, यहाँ पे स्टॉप लॉस थोड़ा सा और छोटा, तो यहाँ पे वन इस टू थ्री से भी ज़्यादा मिला और इसके अकॉर्डिंग वन इस टू टू हमारा यहीं पे हो गया था, ठीक है, यहाँ पे, ओके। तो इस तरह की हमारी एंट्री होगी। तो फर्स्ट एंट्री हमारी थी यहाँ पर, क्या, क्या हम लोग कैप्चर कर रहे थे, प्रॉफिट बुकिंग का जो रिट्रेसमेंट होता है उसको हम लोग कैप्चर कर रहे थे। अब सेकंड जो एंट्री थी वो यहाँ पे, यहाँ पे मैंने भी एंट्री ली थी। यहाँ पे मैंने क्या देख के एंट्री लिया, सिंपल सिंपल सी बात है। पहले मैं आपको ऑर्डर बुक बता देता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश रीलोड कर देता हूँ इसको। ओके, थर्टीन थर्टी एट पे मैंने थर्टी फाइव नाइन हंड्रेड की पीई को सेल किया वन नाइन्टी थ्री पे और उसको बुक कर लिया मैंने वन फोर्टी सिक्स पे, ठीक है। फिफ्टी पॉइंट्स के अराउंड यहाँ पे मूवमेंट मिला है, मैंने कैप्चर किया है। किस तरह से किया है, क्या लॉजिक था वो देख लेते हैं हम। सिंपली ये एक ही लेवल के भरोसे पे आज पूरा दिन हम लोग ट्रेड कर सकते थे, ठीक है। तो एक यहाँ पे ये हमारी लेवल है, ठीक है। और दूसरा मार्केट कहाँ से रिवर्स हुआ है, मार्केट नीचे आया था, यहाँ से मार्केट फिर से आ गया। अब इस लेवल पे सपोर्ट ले रहा है, इस लेवल पे सपोर्ट ले रहा है, इस लेवल पे फिर से सपोर्ट लेगा। कल भी मैंने आपको बताया था, दो बार मार्केट को प्रूव करने दीजिए कि यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है या नहीं। यही सेंटेंस था मेरा और उसी लॉजिक को मैंने खुद ने अप्लाई करके यहाँ पे ट्रेड लिया है, ठीक है।
तो ये तो हो गया एक कंफर्मेशन की ये हमारी लेवल है, और दूसरा फिबोनाची का लेवल हम लोग फिर से लगा लेंगे कंफर्मेशन के लिए। यहाँ से टॉप तक अगर मैं फिबोनाची लगाता हूँ, क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे 38% की लेवल फिर से यहाँ पे सपोर्ट दे रहा है। तो जोन भी सेम लेवल पे, लेवल भी सेम, फिबोनाची की लेवल भी सेम लेवल पे, कंफर्मेशन हो गया, डन। मैंने एंट्री ले ली थी 1338 पे, 1338 की कैंडल देख लेते हैं हम लोग। ओके, ये वाली कैंडल थी एग्जैक्टली मूव से दो मिनट तीन मिनट पहले। तो यहाँ पे मैंने क्या किया था, यहाँ पे मैंने लॉन्ग पोजीशन क्रिएट की थी 1338 पे। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग मेरा स्टॉप लॉस था सिर्फ ग्यारह रुपये का। यहाँ पे स्पॉट पे मैंने नहीं देखता, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग मेरा स्टॉप लॉस होता है, और उसको मैंने वन इस टू फोर पे बुक किया, ठीक है, यहाँ पे। तो समवेयर अराउंड यहाँ पे मैंने टारगेट को बुक कर लिया। तो क्या इतना टारगेट कम होता है क्या इंट्राडे के लिए? वो भी डेढ़ बजे तक मैंने वेट किया, पेशेंस के साथ वेट किया, और छोटे से स्टॉप लॉस में हमने इतना कैप्चर किया है। बहुत अच्छी बात होती है इतना कैप्चर करना। तो आज के जो दो ट्रेड थे, एक ये वाला मूव और एक ये वाला मूव, तो ये दो अगर आप कैप्चर कर पाते हो या फिर आप सीखते हो, सेम लॉजिक आपको डेली अप्लाई करना होता है, वेट करना होता है प्रॉपर सेटअप के लिए, और उसी तरह से आपको फिर ट्रेड लेना होता है। प्योरली प्राइस एक्शन का लॉजिक आई होप आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। तो आज की वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए कैसा लग रहा है आपको ये सीरीज़, और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके मेरी बाकी वीडियोस ज़रूर देख लेना, ठीक है। प्रैक्टिकल मार्केट किस तरह से काम करता है उसके ऊपर मैं वीडियोस बनाता हूँ जो कि कोई भी बताता नहीं है, ठीक है। तो अगर आप एक बिगिनर हो या फिर अगर आपको एक्सपीरियंस भी है तो भी आपने मेरे टाइप जो मैं कंटेंट अपलोड करता हूँ इस टाइप का कंटेंट कहीं भी नहीं देखा होगा, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिए मेरी वीडियोस, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM लिंक है, TELEGRAM पे मैं इंपॉर्टेंट अपडेट्स करता रहता हूँ मार्केट में जो ट्रैप बन रहे हैं उसके ऊपर वगैरह। तो thank you for watching this video guys, see you in the next video, thank you.